तो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी सीप्यासी के तरफ से जो शॉर्ट नॉटिफिकेशन जारी हुआ है कि नेक्स्ट सीटेट का एक्जाम कब होगा इसके जो डेट है वो अनॉंस कर दी गई है और रजिस्टेशन कब से शुरू होंगे तो इस वीडियो को कमप्ली देखिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजी चैनल को सब्सक्राइब कर लेजी तो देखिए यहाँ पर जो डेट लिखी है कि नेक्स्ट सीटेट का एक्जाम कब होगा तो आठ डिसंबर 2019 को संडे की दिन आपका जो है सीटेट का एक्जाम लिया जाएगा और इसका जो रजिस्टेशन शुरू होंगे वो 19 अगत से ठीक है मंडे से इसके जो रजिस्टेशन है वो होने शुरू हो जाएंगे और इसके जो इन्फोर्मेशन है यहाँ आप देख सकते हो इससे रिलेटर जो इन्फोर्मेशन है वो 18 अगस्त को मिन्स संडे के दिन सीटे.nick.in वेबसाइट पर आप चेक कर सकते हो वहाँ पर आपको मिल जाएगी 19 अगत से पहले आपका जो पूरी कंप्लेटली इन्फोर्मेशन है वो 18 अगस्त को एक बार आप वेबसाइट चेक कर लिजगा सीटे.nick.in पर और ओनलाइन रजिस्टेशन जो शुरू होंगे वो 19 अगस्त से मंडे से शुरू हो जाएंगे और लास्ट डेट जो है इसकी वो है यहाँ आप देख सकते हो इसकी जो फॉर्म है वो उन्नीस अगस्तining से अठारा सितंबर तक भरे जाएंगे गा槍 है इसकी पे करने की साद्रेशन फॉर्सक्राइफ दo.. बेख सब्सक्राइब उन्हास कि अच्छन वह भार दोपाहर कई कर सकते हो जो जुरूरी information देनी है कि जो CETAT का exam होता है वो किसलिए होता है देखें सबसे पहले तो हम यह जा लेते हैं कि CETAT का exam होता है CBSC के तरफ से conduct कराया जाता है teaching jobs के लिए exam होता है for first to eight classes teaching jobs के लिए है यह exam और जब आप CETAT के exam को qualify कर लेते हो तो central schools KBS, NBS, Delhi government schools में आप jobs के लिए apply कर सकते हो है केंद्रिय विदाले, नवोदय विदाले, Delhi government schools में आप apply कर सकते हो एक बार आप CETAT को clear कर लेते हो तो आप eligible हो जाते हो इन schools में apply करने के लिए और आगे जो लिखा है Many state level teaching jobs also accept CETAT scores मिस कई जो state level पर teaching jobs निकलती है वहाँ पर भी CETAT को मांगा गया है तो आपके लिए जरूरी है CETAT को clear करना आगे जो notification जारी हुआ है वो आप एक बार देख सकते हो इसमें जो लिखा है आज इसका notification जारी हुआ है इसमें लिखा है कि 8 December 2019 को संडे की दिन आपका CETAT का exam होगा 20 भाशाओं में होगा 110 cities में होगा और इसके जो information है means examination से related syllabus, language, eligibility criteria, examination fee और examination cities, important dates जो है वो available कराई जाएगी 19 अगस्त को 19 अगस्त को यह जो है मतलब इसकी जो detail है वो update कराई जाएगी official website पर आप चेक करना www.cetat.nick.in तो यहाँ पर आप pause करके यहाँ देख सकते हो यहाँ पर भी जैसे लिखा है इसका जो online application process शुरू होगा 19 अगस्त से शुरू होगा इसको जो last date है online application की वो होगी 18 सितंबर और fee deposit कराने की होगी 23 सितंबर साड़े तीन भजे तक है ना तो आप इसको क्या कर सकते हो pause करके यहाँ आप इसको पढ़ लेना ठीक है so video को like and share कर दीजे चैनल को subscribe कर लीजे देखिए मैं आपको यहाँ पर latest update जो आती है उनसे अगगत कराती हूँ और यहाँ पर तयारी भी होती है आपकी टैट से लेटिड तो अच्छी तयारी के लिए आप चैनल को subscribe कर लीजे थैंक्स फर वचिंग मैं वीडियो तिल दन बबाए रबाका ज्या बोले नात